आज हम आपके साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर करने वाले हैं जो खाने में भी बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी होती है और आप इसे बनाकर दो महीने तक स्टोर भी कर सकते हैं और इसे बनाना बहुत ही आसान है। Welcome back to my kitchen, मैं हूँ रामेश्वरी। तो आज हम बनाने वाले हैं चावल के नमकीन। तो यहाँ पर हम सबसे पहले लेंगे तीन चौथाई कप पानी, मतलब एक कटोरी से आपको एक चौथाई कम लेना है, तीन चौथाई लेना है। थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे और इसमें डालेंगे एक चम्मच तेल। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और अब हमें इसे गैस पर रखना है और इसे थोड़ा सा गर्म करना है। इसे बॉईल नहीं करना है पानी को, बस थोड़ा सा हल्का सा गर्म हो जाए इतना ही हमें इसे गर्म करना है। बस इस स्टेज पर जैसे ही पानी आ जाए तो गैस ऑफ कर दीजिए। गैस से उतार कर इसमें हमें ऐड करना है चावल का आटा। तो जब पानी गर्म रहेगा तभी आटे को मिक्स करना है अच्छे से, इसमें कोई लम्स नहीं होने चाहिए। और चावल का आटा आसानी से मार्केट में मिल जाता है और इसे घर में बनाना भी बहुत आसान है। इसके वीडियो की लिंक भी मैं ऊपर आई बटन में दे दूँगी, आप वहाँ से इसे देख सकते हैं। अब इसे 20 मिनट के लिए ढक के रख देंगे। आटे को साइड में रख के हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर कढ़ाई में मैंने एक चम्मच ऑयल डाला है। अब थोड़े से इसमें बादाम डालेंगे और थोड़े काजू। ये आठ से दस काजू और आठ से दस बादाम हैं, इन्हें मैंने बीच से कट कर लिया है। इन्हें गोल्डन होने तक रोस्ट कर लेंगे। जैसे ही ये थोड़े से गोल्डन हो जाएंगे हम यहाँ पर ऐड करेंगे मखाना। तो यहाँ पर मैंने लगभग आधा कप मखाना लिए हैं, इन्हें भी साथ में रोस्ट कर लेना है ताकि मखाना अच्छे से क्रिस्पी हो जाएंगे और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। सारे ड्राई फ्रूट्स रोस्ट हो चुके हैं, इन्हें अब हम एक प्लेट में अलग निकाल लेंगे। और अब इसी कढ़ाई में थोड़ा तेल और ऐड करेंगे और इसमें हम डालेंगे रोस्टेड मूंगफली। इसे हमने पहले ड्राई रोस्ट कर लिया है और इसके आधे छिलके निकाल लिए हैं और आधे छिलके इसमें रहने दिए हैं, जिससे कि ये देखने में अच्छा लगता है। इसका कलर दो कलर का दिखता है। और जैसे ही ये थोड़ा सा रोस्ट हो जाएगा इसमें हम डालेंगे मीठी नीम की पत्ती। ढेर सारी मीठी नीम की पत्ती डालिए, मिक्सचर में मीठी नीम की पत्तियाँ बहुत अच्छी लगती। जैसे ही मीठी नीम के पत्ते भी क्रिस्प हो जाएंगे तो हम गैस ऑफ कर देंगे। गैस से कढ़ाई उतारने के बाद इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ एक चम्मच शक्कर ऐड करेंगे। शक्कर ऐड करने के बाद इसे मिक्स कर लेंगे। आप यहाँ पर पीसी चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो इसे थोड़ा कम भी कर सकते हैं। इसके बाद इसमें डालेंगे एक चम्मच चाट मसाला, थोड़ा काला नमक, काली मिर्च पाउडर, अमचूर और थोड़ा सा नमक। अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें ऐड करना है जो हमने ड्राई फ्रूट्स रोस्ट करके रखे हुए हैं। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब ये बढ़िया टेस्टी से ड्राई फ्रूट्स नमकीन बनकर तैयार हो चुके हैं। आप इन्हें ऐसे भी खा सकते हैं, ये बहुत टेस्टी होते हैं। अब हमें चाहिए होंगे दो उबले हुए आलू। तो इन्हें हम ग्रेटर की सहायता से ग्रेट कर लेंगे। इसे हमें मसलना या फोड़ना नहीं है आलूओं को, अच्छे से ग्रेट करना है, नहीं तो अगर आप मसलेंगे तो फिर अच्छे से सेव नहीं बन पाएगी। तो इस तरीके से ग्रेट कर लीजिए। लगभग पंद्रह मिनट हो चुके हैं और अब आटा भी अच्छे से फूल चुका है, तो इसे हम थोड़ा सा गूँथ लेंगे। दो मिनट तक इसे थोड़ा गूँथ लीजिए। अब इसके बाद इसमें ऐड करना है हमें जो हमने आलू तैयार करके रखे हुए है कद्दूकस करके, तो इसमें हम आलू को ऐड कर देंगे। आलू ऐड करने के बाद इसका हमें एक डो तैयार करना है। आलूओं को उबालने के बाद ज़्यादा देर पानी में मत रहने दीजिएगा, नहीं तो वो पानी एब्जॉर्ब कर लेते हैं तो गीले हो जाते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा गीला हो गया है डो, तो इसमें थोड़ा सा आटा हम और ऐड कर देंगे और फिर इसके बाद इसका हमें एक टाइट डो होना चाहिए। डो अगर टाइट नहीं होगा तो अच्छे से सेव नहीं बनते हैं, सेव टूट जाते हैं। तो मेरा आटा थोड़ा गीला हो गया था तो मैंने इसमें चावल का आटा मिलाकर इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख दिया है। और अगर आटा नहीं मिलाना पड़े तो इसे रेस्ट में रखने की ज़रूरत नहीं है, आप इससे डायरेक्ट फिर नमकीन बना सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने एक प्रेस मशीन ली है नमकीन मेकर, तो इसमें मैं इसको फिल कर दूँगी डो को। थोड़ा सा ऑयल मैंने अंदर लगा दिया है और इसके बाद इसका हमें नमकीन तैयार करना है। नमकीन मेकर की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, आप चाहे तो ऑनलाइन इसे परचेज़ कर सकते हैं। इससे नमकीन बनाना बहुत ही आसान होता है और बहुत ही आसानी से ये हैंडल हो जाता है। कढ़ाई में तेल गरम हो चुका है तो इस तरीके से इसे प्रेस कर दीजिए और बहुत ही बढ़िया से नमकीन बनकर तैयार हो जाते हैं। तो इसे मीडियम फ्लेम पर अच्छे से आपको फ्राई कर लेना है गोल्डन होने तक। तो आप देख सकते हैं कितने बढ़िया नमकीन बनकर तैयार हुए हैं। तो यहाँ पर ये बारीक वाली सेव हमने पहले निकाली थी, फिर उसके बाद हमने उसे थोड़ा सा मोटा जाली इसमें लगा के थोड़े से मोटे सेव तैयार कर लिए हैं। कलर सफ़ेद भी आप हल्का सा रख सकते हैं तो भी ये क्रिस्प हो जाते हैं अच्छे से। तो इस तरीके से मैंने थोड़े से कलरफुल कर दिया इसे। और इसके बाद जो ड्राई फ्रूट्स हमने तैयार करके रखे हुए उसे ऐड कर लीजिए और ये बढ़िया से टेस्टी से चावल के नमकीन बनकर तैयार हो चुके हैं। तो आप इसे बनाकर एयर टाइट कंटेनर में दो महीने तक प्रिजर्व भी कर सकते हैं। तो आपको ये वीडियो हमारा कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। पसंद आया हो तो लाइक शेयर कीजिए और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक कीजिए। Thanks for watching.